गड़बड़ करेगा। पढ़ाई तो बहुत बड़ी चीज होती है। नकारात्मक आदमी है ना, वो हर जगह क्या सोच, हर जगह क्या रहेगा नेगेटिव, वो दूसरों के लिए भी नेगेटिव है और खुद के लिए भी नेगेटिव है। ऐसा आदमी कामचोर होता है, आलसी होता है। जब तक उस पर प्रेशर नहीं पड़ता तब तक कोई काम नहीं करता। दुनिया में तीन आदमी हैं, बता रहा हूं आपको, हो गया। दूसरा, ये समस्याओं से जी चुराता है। वही बात आ गई ना, समस्या। बोलो, कर्मयोगी ने प्लान बनाया, समस्या आई, समस्या के थोड़ी दूर हाफ करके गिर गया। इसको निर्देशित करते हैं तो काम, निर्देशित होना क्या करता है पसंद। निर्देशित मतलब डायरेक्शन कोई दे दे कि तू ऐसे चल तो चल जाएगा, नहीं से बिल्कुल नहीं चलेगा। ऐसे लोग सदैव श्रमिक कैटेगरी के होते हैं। श्रमिक मतलब लोअर, क्योंकि उनको डायरेक्शन देना ही पड़ेगा, स्वयं के डायरेक्शन से वो कुछ नहीं करेंगे। कामचोर है, आलसी है। मैंने ये चुनौती ली, एक छोटा सा उदाहरण दूं कि भाई मैं नया करेंगे कुछ, अब इसमें मेरे को लॉस भी, इकोनॉमी लॉस भी होगा, क्योंकि आपको पता दूसरा बैच को छोड़ करके यहाँ पे टाइम देंगे तो वो भी टाइम देना पड़ेगा, इकोनॉमी लॉस भी और चुनौती भी होगी। तो कहने का मतलब कोई चीज को करेंगे तो उसमें चुनौती नहीं लेंगे तो क्या होगा, आगे नहीं जा पाएंगे। तो पहला आदमी कौन सा आदमी है? नकारात्मक। अपन बैठे हैं ना, इन बैठे बैठे आदमी, तुम क्लास में बैठे रहते हो, कुछ आदमी खाली क्लास में तीन घंटे पढ़ के जाएंगे, उसकी पॉजिटिविटी न सीख करके उसकी बुराई करते जाएंगे। हजार बातों में कोई एक बात गलत बोल गए, नौ सौ निन्यानवे में एक, तो उसे एक को पकड़ेंगे, नौ सौ निन्यानवे को नहीं पकड़ेंगे। आया समझ में? तो हमें सकारात्मक बनना है, पहला प्रश्न। दूसरा होता है सकारात्मक मानव। कौन सा सकारात्मक? सुनना, ये काम के को जीवन का भाग मानता है। काम को जीवन का क्या मानता है? भाग। काम को जीवन का क्या मानता है? भाग। कहने का मतलब काम उसी प्रकार से जरूरी है जैसे खेलना और खाना। हम खाने के बिना नहीं रह सकते ना, वैसे काम के बिना नहीं रह सकते। दूसरा, ऐसा आदमी समस्याओं से क्या होता है? टकराता है, कि काम टकराता है। वो थर्ड वाला आदमी आ गया, और ऐसा आदमी व्यवहार से क्या करता है? कार्य। धीरे धीरे उसको पॉजिटिव माहौल मिलता है तो वो कार्य करता जाता है। ये बीच का आदमी। और लास्ट वाला आदमी कौन से हैं बोलो? लास्ट वाले आदमी।
टाइम जगह पूछ रहे, टाइम पूछ रहे, बता। अब लास्ट वाला आदमी कौन है? मानव। सुन लो, थ्योरी जेड। कौन सा? जेड। ये मानव स्वप्रेरित है। स्वप्रेरित समझ गए क्या? कोई इसको मोटिवेट नहीं कर रहा, अपने आप ही काम कर रहा है। ऐसे लोग तीसरी कैटेगरी के जो होते हैं ना, तो वो वो है जो एकदम हायर लेवल पर जाते हैं, न उनको कोई जगाता है न कोई उठाता है, अपने आप ही काम कर रहे हैं। तो स्वप्रेरित, उच्च सोच, उच्च गुणवत्ता वाले आदमी। तो दुनिया में तीन टाइप के लोग हैं, थ्योरी एक्स, इसमें कोई बात ही नहीं है। और ये बात श्योर है, वो तो सपने से कितने ले ले, मैं आपको ये बता रहा हूं, अगर इस कैटेगरी में वो अपने आप को ढाल के देख ले कि वो कौन सी में आता तो उसका पता चल गया कहां जाएगा वो। ये ज्योतिष से भी बड़ा खेल है। ज्योतिष तो देखकर बताता है, मैं कह रहा हूं तुम तुम्हारा मूल्यांकन खुद ही कर लो। कर्मयोगी तीन है, प्लान बनाया, प्लान को दूसरे तीसरे दिन क्या कर दिया, खत्म। और दूसरा प्लान बनाया, थोड़े से दूर चले और भाग गए। और तीसरा प्लान बनाया, उठते बैठते संघर्ष करते हुए उस लक्ष्य तक क्या हुए, प्राप्त। आदमी कितने प्रकार के होते हैं? तीन। पहला एकदम नकारात्मक, आप देखते रहते हो, एक नकारात्मक आदमी मिलते हैं ना आपको। और दूसरा कामचोर, आलसी, कोई नहीं कहेगा तो न पढ़ेगा न कुछ और करेगा, चल रहा है, घर वालों ने भेज दिया कोचिंग में तो कोचिंग में आ गया, लिखने का काम कर रहा है, लिखने का कर रहा है, नया कुछ नहीं सोच रहा। और थ्योरी वाई वाला क्या हो रहा है, थोड़ा सा नया सोच रहा है। और जेड वाला, तो हमें वहां तो तीसरे कैटेगरी का आदमी बनना और यहां जेड वाला आदमी बनना। जेड जैसे ये सुंदर पिचाई ये नहीं है क्या, बड़े बड़े जो लोग हैं ये जेड में ही आते हैं। ये क्या सोचते हैं कि सुंदर पिचाई किसको चला रहा है, गूगल को। किसको? गूगल। अब वो सुंदर पिचाई गूगल को चला रहा है ना, तो ये सोचता है कि मेरा मालिक 2500 करोड़ रुपया कमाएगा ना, मेरा मालिक, तब मेरे को 25 करोड़ मिलेंगे। एक छोटा कर्मचारी कैसे सोचता है बोलो, थोड़ी अक्स वाला कैसे सोचता है बोलो, कि मैं 8 बजे 10 बजे आया था, 5 कब बजे कब जाऊं, 5 कब बजे कब जाऊं, तो इतने में उसको ताला लगवा देगा वो। समझ लो, एक श्रमिक होता है, वो 10 बजे आया, 5 बजे वो सोचता है कब जाऊं। ये कौन सा थ्योरी एक्स। और सुंदर पिचाई और बड़े लोग हैं, वो क्या कहते हैं, वो कहता है मेरा मालिक कमाएगा तो मैं कमा सकूंगा, ये मालिक ही जिंदा नहीं रहेगा तो मैं कहां से रहूंगा। आ गया होगा समझ में? आगे दो, मैं कोई वो नहीं है, फालतू की बात ही नहीं बता रहा, मैं तो तुम्हारे को खुद की कैटेगरी में छांटने की को, कोशिश कर रहा हूं कि तुम करो, मोटिवेट करना करना ही नहीं है, आप तो अपने आप को उसमें डालो और फिट करो। तीसरी बात, अब जो नीचे कर, इसमें इस साइड में कर देता मैं कर दे। अब देखिए समस्या आएगी हमारे पास, समस्या हमारे सामने आती आती है। भाई आप कोई भी काम शुरू करोगे, कल से हम पढ़ना ही शुरू करेंगे, एनसीईआरटी वगैरह पढ़ना ही शुरू करेंगे, तो पढ़ना शुरू करेंगे तो मेरे को लग नहीं रहा कि छठी क्लास की एनसीईआरटी भी तुम्हें समझ में आए, उसमें भी जोर आएगा। छठी, मैं कल ही आपका नोट सहित लाऊंगा, छठी क्लास की एनसीईआरटी पढ़ने में भी क्या आएगा, जोर। तो समस्या तो आएगी आएगी। तो एक तो क्या होता है, समस्या आती है तो समस्या से भाग जाएगा कि मेरे बस की बात नहीं है। वही कौन सा कर्मयोगी पहला, आज तो आया कल आया नहीं, कि ये तो ज्यादा बड़ी बात करता है, ये तो गड़बड़ आदमी, भाग गया। पहले दिन आता है, दूसरे दिन और कहीं जाता है, तीसरे दिन और कहीं जाता है, ऐसे घूमता रहता, कुछ नहीं करता। समस्या से भागना। अब भाई साहब कोई भी चीज को पढ़ोगे, शुरू करोगे तो पांच चार दिन दस दिन एडजस्ट होने में तो लगेंगे लगेंगे। कितनी दूर भागोगे तुम रोजाना? अरे कोई चीज समझ में आई तो आप को चुंबक तो है नहीं कि कोई चीज हथवा क्या आ गई, चिपक गई, आया समझ में। तो पहला आदमी तो क्या होता है, समस्या से भागता है। दूसरा होता है कि यार ये पढ़ा रहा है तो समस्या का सामना करूं मैं, देखूं तो सही ये क्या है क्या नहीं है क्या नहीं है, रोजाना उसके सीखे। तीसरा निपटने का प्रयास, समस्या का सामना करेगा तो उससे निपटेगा, और निपटेगा तो उसका हल भी ढूंढेगा। अरे हल भी क्या होगा, ढूंढेगा। हल आदमी कब ढूंढता है, जब उसके बारे में गहराई से सोचता है। यानी आप पे आते हो पढ़ने तो थोड़ा सा डीपली पढ़े कि चीजों को देखे, यार ये कैसे हुआ है, और तब जाकर के समस्या क्या होती है। तो मैंने कोई मोटिवेट लेक्चर नहीं दिया है, मैंने सिर्फ तुम्हें तुम्हारे व्यक्तित्व के बारे में बताया, कोई मोटिवेट लेक्चर नहीं दिया। मेरे तीन चीजें समझ में आई कि एक आदमी का व्यक्तित्व किस टाइप का है, वो अपने आप छांट ले, उसको मजदूर बनना है या उसको ऊपर जाना है। अगर मजदूर बनना है तो थ्योरी एक्स, समझे क्या? समस्या से लड़े, इधर उधर भाग रहे, आपको मिल जाएंगे हजार लड़के मिल जाएंगे, ये बाहर चाय की थड़ी पर तो बड़े तारी बात करते हुए मिल जाए, पांच पांच साल हो गए, पांच पांच साल, फलानी कोचिंग बढ़िया है, फलानी किताब बढ़िया, तो तू क्या कर रहा है पांच साल में यहाँ? जब तेरे को कोचिंग का तेरे को पता है, फलानी किताब का तेरे को पता है, तो, तो फिर तेरे को पांच साल कैसे लगे?
खूब ज्ञान देने वाले मिल जाएंगे। अरे हम बोलना चाह रहे हैं कि जिसको कोचिंग का बढ़िया का पता है, जिसको किताब का बढ़िया का पता है, सब कुछ उसको बढ़िया पता है, तो तू पांच साल से यहां पे क्या धक्के खा रहा है? तो बात ही नहीं है इतने दिन। भाई प्रश्न तो करें, नहीं समझे भाई? एक बार बोलूं आपको, वो कहता था मैंने फलानी कोचिंग से कर लिया और ये है और वो है, तो तू पांच साल से तू परिपास नहीं कर पाया, तो क्या कर रहा है यहां पे? बोलो, कुछ तो मूल्यांकन करेगा, या तो तेरे में खोट है या तेरी कोचिंग में खोट है, दो में से एक तो है। अब कोचिंग में खोट है या तेरे में खोट है। आया क्या समझ में मेरी बात? समझ रहे हो दोस्तों? अपन को क्या है कि हम एक्चुअली क्या है कि चीजों को सही ढंग से ले नहीं पाते। हम खाली क्या होते हैं कोर्स, इसको मैंने इस कोर्स को इसलिए शुरू कर रहा हूं कि मैं देखता हूं रोजाना, पहला टॉपिक सब हमारे तो ये सिलेबस में है, उसको हम पढ़ा देते हैं, वो रट लेता है, आए तो ठीक है, नहीं जाना तय। यही होता है, आए तो ठीक है, नहीं जाना क्या है तय। ये कंसेप्ट आपसे दूर भागना है, कोर्सों में आते हैं। और रुपए पैसों की बात बताता हूं आपको, पैसों की बात इतनी है, मैं तो पटवारी की तैयारी कर रहा हूं, फॉर एग्जाम्पल ध्यान से सुनना, तो पटवारी के पंद्रह हजार रुपए जमा करा दिए, भाई कोर्स का कहीं भी कोई कोचिंग होती है, पंद्रह हजार रुपए जमा करा दिए ना, छह एक महीने बाद में पटवारी में रह गया तो फिर कोई दूसरी एग्जाम में आ गया तो दूसरा कोर्स करने लग गया। कितने रुपए जमा कराए जी? पचास साठ हजार रुपए तो ऐसे ही बर्बाद कर दिए और कोई लेना देना। ये क्या क्या खाई की बात है, हैं? हैं? बंद कर, बंद कर तो उसको करना पड़ेगा क्या? कर दे बंद। कौन से कौन सा इसको ब, ब, बना, बना नहीं सकते, ये भी नहीं सही समय पर। अब मैं कहूं तभी हो गया, तुम भी छांट लो इसमें कौन से हो, छांट लो, ये मिल जाएगा तुम्हें इसमें कि मैंने निर्देश दिया तभी हो रहा है, सब छांटा हुआ होता है, कोई कहने की जरूरत नहीं होती। बहुत सी चीजें कॉमन सेंस होती है, वो मेरे को किस नजरिए से दिख रही है और आपको किस नजरिए से दिख रही है। आ गया समझ में? मेरी बात क्लियर है? तो ये टोटल आपकी बात, तो ये, ये मैं बताना चाह रहा था आपको, ये तो तुम्हारी सोच की बात है जो ये तुम्हें बहुत काम आएगी जीवन में, तुम मतलब बहुत आगे जाओगे इस मामले में। अगर ये सब सोचते हो और नकारात्मक आदमी होगा ना, वो तो कल ही गायब है।
वो कहेगा मेरे बस की बात नहीं है, क्योंकि एक तो प्लानिंग बनाता है, एक को सोचता नहीं है, और अपने आप पे एक इसमें चीज और जोड़नी है। वो जोड़नी कौन सी? इधर देखिए ऊपर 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 वाली चीज है कि अपन बात करें, देखिए मैं सारी चीजों को दे, यदि आप उदास है तो अतीत में रह रहे हैं, पुरानी चीजों को आज याद करके आदमी क्या होता है, उदास होता है कि मैंने मेरा टाइम खराब कर दिया। नहीं, गलत है। जब जागो जब ही सवेरा है। मैंने मेरा टाइम खराब कर दिया ऐसे सोचकर आदमी क्या होता है, उदास, तो वो गलत है। हो सकता है आपको सही आदमी ना मिला हो, सही गाइडेंस नहीं मिली हो, सही चीज नहीं मिली हो, तो कोई सोचने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हो सकता है आपके फ्रेंड्स आपको सही नहीं मिले। इसीलिए गांधी ने एक बात कही कि हमें पाप को खत्म करना है, पापी को नहीं। हो सकता है इसके दोस्त खराब होने से गलत संगत में पड़ गया, तो वो पड़ गया पड़ गया, कोई बात नहीं, अब तो सुधरे वो, तो अतीत को खत्म कर। हम क्या करते हैं, मेरा टाइम खराब हो गया, मेरा वहां चला गया, मैं ऐसे हो गया, सब गड़बड़ हो गया, उसको याद ही मत करो। दूसरा, चिंतित हैं तो कौन सा भविष्य को लेकर चिंतित कि मेरा क्या होगा, भविष्य को लेकर चिंतित हैं कि मेरा क्या होगा, तो जो वर्तमान में जी रहे हैं, और मैंने कहा, मैंने जो समस्या, मैंने जो कंसेप्ट बताए, वैसे वर्तमान में बेटर ढंग से कार्य करेंगे तो उसका भविष्य ऑटोमेटिक क्या होगा, सुनिश्चित होगा। या ऐसे चिंता करने से तो कुछ होता नहीं कि सब मेरा भविष्य क्या होगा। नहीं समझे, तीनों बातें हैं, क्लियर है। अतीत वाला क्या करता रहता है, मैंने यार टाइम खराब कर दिया, मैंने बहुत टाइम खराब कर दिया, मैंने बहुत टाइम तो गया तो गया, वो तो गया, उसको छोड़ो। अब मैं बोलूंगा, मैं मेरे ऊपर जरूर बोल रहा हूं, ये कहानी मेरे ऊपर बोल रहा हूं, समझिए। मैं मेरे अतीत को याद करता, अतीत को याद करता तो मैं मेरे जीवन को दो मिनट के लिए सुनना। मेरे नौवीं में तो मैं सप्लीमेंट्री हूं, दसवीं में मैं थर्ड डिवीजन बाय ग्रेस हूं, बारहवीं में मैं सेकंड डिवीजन किनारे पे हूं, ग्रेजुएशन में मैं सप्लीमेंट्री और कप्लीमेंट्री हूं, और फिर RS का पहले चांस में ही बैठता हूं और RS के पहले चांस में ही 2000 में इंटरव्यू में पहुंचता हूं और 2003 के बीच में सिलेक्शन होता हूं। अगर मैं अतीत के बारे में सोचता तो RS का फॉर्म ही नहीं भरता, क्योंकि मेरी डिग्री तो कैसी हो गई भाई, जो सामान्यतः आज तक मैंने किसी की नहीं देखी। कारण हम उस समय गांव में गलत ढंग से गलत रास्ते पे चले गए, गलत रास्ते पे चले गए, पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया, नहीं दिया। जब हमारे को ऐसा लगा कि देना चाहिए, देना चाहिए, तो पहली बार में परिपास की, मेंस पास की इंटरव्यू तक।
आ गया समझ में? अगर मेरा जैसा आदमी पूर्व की बात सोचता तो शायद फॉर्म ही नहीं भरता, कोई कलर फलर के लिए सोचता। मेरे दोस्त कहते, मैं अलर्ट, मैं अभी असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव हूं, मेरे दोस्त कई बार कहते हैं, कई बार कई बार कहते हैं कि भाई साहब मैंने कहा यार मेरा प्रॉपर में नहीं आया। बोलो आप प्रॉपर में क्या ऑटो चलाते हैं आप? अगर आप अतीत के अकॉर्डिंग चलते तो ऑटो ऑटो से ज्यादा नहीं थे। आया बात समझ में? अतीत अतीत अगर आपका कैसा है, कोई कौन पूछता है? वर्तमान को पूछते हैं लोग, वर्तमान को पूछते हैं आप क्या थे, कौन पूछता है? हमारे ऊपर हम तैयारी करते थे तब हंसते थे लोग कि तू करेगा क्या तैयारी, क्योंकि थर्ड डिवीजन सप्लीमेंट्री पे तो हंसेंगे ही लोग। और जो वो पचासी नब्बे नब्बे परसेंट लाए, वो दस दस वर्ष बाद में, दस दस वर्ष तक हमारी नौकरी हो गई ना, तब तक वो 3rd grade टीचर में लगे। जो हमारे ऊपर क्या करते थे, हंसते थे, क्योंकि नेगेटिव माइंड। आ रहा है बात समझ में? चीजों को सब तुम्हें बता रहा हूं ये चीजें। अब तुम कहोगे ये मेरे को, हमारे को आज पढ़ाया तो है ही नहीं, मैं तो पढ़ा रहा थोड़ी, मैं तो तुम्हें बारह महीने के लिए लिया है, मैं तो तुम्हें पहले मजबूत बनाऊंगा। बिना मजबूती कुछ भी संभव नहीं है। माइंड से ही आदमी सोच से ही क्या बनता है, आदमी बनता है। नॉलेज से तो मैंने बता दिया, मेरा उदाहरण बता दिया, मेरा तो बेस बिल्कुल ही खत्म था। मैंने तो मेरा उदाहरण बता दिया, जब तक आपकी सोच व्यापक नहीं है ना, तब तक कुछ भी नहीं हो सकता। आगे बात, इसलिए हमने इसको चुना कि जो लड़का ग्रेजुएशन कर रहा है, अभी कंपटीशन देगा। अब इसका एक उदाहरण और देता हूं, बहुत बढ़िया उदाहरण है। आईएएस का रिजल्ट आता है, पिचहत्तर परसेंट लोग वो सिलेक्ट होते हैं जो सामान्यतः किसी न किसी के आरएस के, आईएएस के बच्चे हैं। वो तुम कहते हो साहब रिक्शे वाले का बच्चा पास हो गया, वो फलाने का बच्चा पास हो गया, वो गुदड़ी के लाल कुछ ही है। कैसे? कारण वो आईएएस आरएस आईएएस होता है, वो अपने बच्चों को पहले कहता है कि तू सबसे पहले तो तेरे कोर्स का बेस तैयार कर, एनसीईआरटी पढ़। एनसीईआरटी पढ़ने से पहले तो तू कोई कोचिंग मत ज्वाइन करना, बाद में तो धीरे धीरे तेरा बेस पूरा कोर्स हो जाए तब फॉर्म को भरना। हम फॉर्म भरने के बाद आते हैं। अरे आज स्टूडेंट का वैकेंसी आ गई उसके बाद तो आता है, और वो कह रहा है तेरे को दो साल आईएएस का फॉर्म ही नहीं भरना, पहले कोर्स पूरा कर। तो फर्क हो गया, गाइडेंस हो गई ना। सामान्यतः बहुत से लोग इंतजार कर रहे हैं वैकेंसी कब आएगी, कर रहे हैं। तो वैकेंसी आने के बाद क्या होते हैं, एक्टिव।
एक आदमी क्या हो गया कि तेरे को छठी से लेकर दसवीं तक की पहले साल में किताब पढ़नी है, दूसरे साल में ग्यारहवीं बारहवीं वाली किताबों को, क्योंकि वो थोड़ी हार्ड होती है तो उसको पढ़ना है, बाद में first year second year third year पे आ जा, कोर्स हो गया आईएएस का, चलो हो गया स्टेप्स, और क्या है, होना तो वही है। आ गया बोलो समझ में आएगी तो ये टोटल आपकी बात है। तो ये तो आपको बताया मैंने मोटिवेशन की दृष्टि से। अब आइए आप आगे, अब देखो एनसीईआरटी के हमारा पहला टॉपिक होगा वो कौन सा होगा बोलो, एनसीईआरटी। मैंने इसमें तीन भाग बनाए हैं, एक तो एनसीईआरटी का कि हम एनसीईआरटी किताब को पढ़ेंगे, किताब को क्या पढ़ेंगे, आराम से, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, आराम से पढ़ेंगे। तो एनसीईआरटी किताब को पढ़ना है, एनसीईआरटी किताब से पूरा बेस बनेगा छठी से लेकर के दसवीं तक, छठी से लेकर के दसवीं। अब इसमें क्या होता है, जैसे हमें सिलेबस की कोई बाउंडेशन नहीं है कि साहब कोई के हिस्ट्री है कोई के नहीं है। अब बाउंडेशन क्या होता है, कोई भी कोर्स में आते हैं साहब मेरे तो ये नहीं है तो वो कट हो जाता है। तो कौन सा होता है बेस मजबूत नहीं। अब हमें तो क्या करना, छठी से लेकर दसवीं तक की किताबों को पूरी पढ़ना। आप भी अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग किताब लिया होगे, छठी से लेकर दसवीं तक की किताब लिया हो। अब बताओ कौन कौन सी। अब मैं एक बार एनसीईआरटी नॉर्मली हम शुरू कर रहे हैं, नाम हो गया एनसीईआरटी, हम ये मान रहे हैं भाई जीरो से पढ़ रहे हैं अपन, तो किससे पढ़ रहे हैं, जीरो से। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं एनसीईआरटी, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी। अब लड़का कहता है साहब एनसीईआरटी होती क्या है, समझ गए क्या? तो National Council of Education Research and Training. अब इसमें देखिएगा थोड़ा सा एक बार आप बात देखिए, नेशनल एजुकेशन ट्रेनिंग देखिए एक बार दो मिनट के लिए। इसमें नेशनल काउंसिल मतलब नेशनल काउंसिल का मतलब तो क्या हो गया कि राज्य राष्ट्रीय परिषद, राष्ट्रीय परिषद समझ गए, संस्था परिषद मतलब मैं जीरो से बोल रहा हूं, संस्था, राष्ट्रीय स्तर की संस्था। अब इसमें तीन शब्द देख रहे हैं, एजुकेशन, एजुकेशन मतलब शिक्षा, शिक्षा पर शोध, शिक्षा पर क्या करना है, शोध, यानी शिक्षा पर शोध करके और बाद में आपको बच्चों को पढ़ाना, ट्रेनिंग देनी है। अब ट्रेनिंग किसको, टीचर को भी और स्टूडेंट को भी, इसलिए ये पाठ्यक्रम तैयार कर। समय समय पर एजुकेशन में नया क्या होना चाहिए, इसके लिए क्या करता है, रिसर्च। अरे इसके लिए क्या करता है, रिसर्च करता है, रिसर्च करके ट्रेनिंग का प्रोग्राम तैयार करता है। अब ट्रेनिंग देनी किसको है, टीचर को भी, क्योंकि वो तो पढ़ाएगा, और किसको, स्टूडेंट को भी। इसके लिए वो किताबें तैयार करे। आ गया भाई समय समय पर। अब आओ, अब इन्होंने क्या की, इसके लिए वो पाठ्यक्रम तैयार करवाता है। पाठ्यक्रम क्या करता है, तैयार करवाता है। बोलो क्लियर क्या, पाठ्यक्रम को तैयार करवाएगा वो। अब अभी जो हमारा पाठ्यक्रम, आप कोई सी भी किताब खोलोगे, एनसीईआरटी के लाओगे, एनसीईआरटी कोई सी किताब खोलोगे तो सबसे पहले उसमें लिखा होता है राष्ट्रीय पाठ्यक्रम 2005, एनसीएफ।
आ गया नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क लिखा होता है तो एनसीएफ राष्ट्रीय पाठ्यक्रम, कोई भी किताब को खोल लो तो वहां पे। अब सुनो, आपको हर चीज को पढ़ना है कि आपको यह भी पता होना चाहिए। सबसे पहले तो किताब को खोला तो एनसीईआरटी क्या है। अरे भाई पूरा नाम हो गया NCERT, National Council of Education Research and Training. अब वैसे अर्थ बताऊं तो साफ सी बात है साहब, एजुकेशन पे क्या कर रही है, शोध कर रही है। शोध क्यों करना जरूरी है कि कोई चीज आज तो है, कल भी वो बढ़िया हो। तब अब अगर परंपरागत तरीके से हम पढ़े रहे, ये कोर्स हम नया ही तो कर रहे हैं, ये क्या है परंपरागत तरीके से थोड़ा हट करके है। तो शोध हुआ, शोध के बाद में हमने नए तरीके से पढ़ाना क्या किया शुरू, तो वैसे ही काम कौन कर रही है, एनसीईआरटी। अब एनसीईआरटी इसके लिए पाठ्यक्रम क्या करवाती है, तैयार। पाठ्यक्रम तैयार करवाती है, तो इस पाठ्यक्रम को बोलते क्या है, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम। क्या बोलते हैं, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम। कोई भी एनसीईआरटी किताब देखोगे ऊपर पर क्या लिखा होता है, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम, बोलो के लिखा होता है। ये पाठ्यक्रम वर्तमान में 2005 का बना हुआ है। कब का बना हुआ है, 2005। वो किसने तैयार किया, प्रोफेसर यशपाल। प्रोफेसर यशपाल, ये लोकेशन भी बन गया, प्रोफेसर यशपाल समिति ने तैयार किया ये। अब इस प्रोफेसर यशपाल ने क्या क्या कहा, क्या क्या गाइडेंस करी, जरा बताएंगे आप थोड़ा बहुत। अगर थोड़ा सा भी आपने, आपने आ, पहले RS की तैयारी की, आपने भी करी है, थोड़ा सा बताइए यशपाल क्या बोला। अरे तुम कोई टीचर की कर रहे हो तो उस वो बता दो क्या बोला यशपाल, क्या बात बोला इस पाठ्यक्रम को तैयार करते समय। पहली बात उसने बोला कि पाठ्यक्रम ऐसा होना चाहिए जिसमें रटंत से मुक्ति हो। पाठ्यक्रम इस टाइप का हो जिसमें रटंत न हो। क्यों? हमारे रटंत पढ़ कर करके ये लोग मशीन बन गए, न कि मानव। और मैं क्या कर रहा हूं, बहुत से स्टूडेंट आप आते हो लिखने के लिए तैयार रहते हो कि मास्टर कब लिखा है मेरे को, और इसके अलावा कोई सोच नहीं। और ये बड़ी वाली जो सवा लाख एक लाख वाली हैं, ये खाली इतने इतने बड़े बस्ते ले जा रहे हैं और खाली वो भर के बोरे। और मेरी गारंटी है, मेरी क्लास पढ़ाने के बाद उसी विषय पर आप उनको पूछना, आपका लाख रुपए वाला एक तरफ और मैं एक तरफ, क्योंकि कारण है वो बेसिक है ही नहीं। कहानियों से थोड़ी पेट भरता है।
पहला नंबर कौन सा हो गया? रटन से मुक्ति। दूसरा नंबर उसने क्या बोला बोलो? बोझ से मुक्ति। बोझ से मुक्ति। बोझ से मुक्ति का मतलब कि भाई बोझ ना पाठ्यक्रम का भी हो, कम हो, पाठ्यक्रम का बोझ भी कम हो। पाठ्यक्रम कम होगा तो बस्ते का बोझ भी क्या होगा? कम। और बस्ते का बोझ साथ में परीक्षा का बोझ भी क्या होगा? कम। पहला नंबर कौन सा? पाठ्यक्रम कम। पाठ्यक्रम कम होगा तो मानसिक रूप से बच्चा थोड़ा फ्री रहेगा, फ्री रहेगा ना। और मानसिक रूप से बच्चा फ्री रहेगा तो क्या होगा? मानसिक फ्री रहेगा तभी तो रचनात्मकता आएगी उसमें। आज का बच्चा रचनात्मक क्यों नहीं हो रहा? आप स्कूल से लाए और उसके बाद ट्यूशन भेज दिया, मैथ्स निकाल रहा, वो निकाल रहा, सोचता कहाँ है वो? कल कल आपके खूब बच्चों के माँ बाप अपने बच्चों के स्टेटस पे फोटो डाल रहे थे, मेरे के पिचानवे में आया, मेरे के अट्ठानवे में आया। क्या काम के वो कोई काम उनको आता तो नहीं। राष्ट्रपति का नाम, राष्ट्रपति का नाम पूछ लो अट्ठानवे वाले को कि कौन है, तो मैं पढ़ाना छोड़ दूं आपको। गलत बोल रहा हूं। जो कोर्स उसको दिया गया वो रट दिया। आजकल आधा आधा कोर्स कर ही दिया तो ऑटोमेटिक नंबर आ गए, काम हो गया। माँ बाप खुश हो रहे हैं, माला पिरा रहे हैं, कुछ नहीं कर पाए। आया क्या बोलो, क्लियर है क्या? जब व्यक्ति के पास, अभी मैं बोल रहा था, अभी मैंने आपको क्या कहा कि पांच सात दिन मैं आपका माइंड सेटअप करना चाह रहा हूं। तो पहला नंबर कौन सा? पाठ्यक्रम अगर कम होगा, कम होगा तो मानसिक रूप से बच्चा फ्री होगा। मानसिक रूप से बच्चा क्या होगा? फ्री। और फ्री होगा तो उसकी में रचनात्मकता आएगी। और आज हमें कौन से लोग चाहिए? रचनात्मक, क्रिएटिव। आ गया। क्रिएटिव क्यों चाहिए? कि अगर क्रिएटिव होगा तो वो स्टार्टअप भी करेगा, नया बिजनेस करेगा। आज नया युग आ रहा है, नहीं तो केवल वो इतना ही करेगा कि मैं ग्रेजुएशन कर ली, बीएड करूंगा और मास्टर बन जाऊंगा। कहां से आगे आएगा? आ गया। नंबर दो, बोझ से मुक्ति कौन सा? दूसरा, पाठ्यक्रम कम होगा तो बस्ते का बोझ भी क्या होगा? कम। अरे बस्ते का बोझ भी क्या होगा? कम। अब बस्ते का बोझ कम होगा तो कौन सा भाई बोलो? शारीरिक मुक्ति भी होगी ना, क्योंकि इसमें एक वर्ड कहा गया कि ढाई किलो से ऊपर बस्ता नहीं होना चाहिए। भाई बच्चा बस्ते का बोझ लाद के जाता है तो शारीरिक रूप से भी तो परेशान होता है, वो बाल श्रम ही तो है।
अरे भाई बाल श्रम ही तो हुआ वो, हो गया। तीसरी बात बोलो कौन सी? परीक्षा से मुक्ति। कौन सा परीक्षा? परीक्षा का बोझ भी क्या हो, कम। अब इसलिए इन्होंने नई पाठ्य नई शिक्षा नीति में कह दिया कि परीक्षा के दो पार्ट करो। कितने पार्ट करो? दो, या सेमेस्टर सिस्टम में लाओ। तो 2005 से आप देख रहे हो तो बच्चे की परीक्षा पता ही नहीं चलता। पहले मैंने एक सेमेस्टर हो गया, दूसरे मैंने दो सेमेस्टर, तीसरे तीन, लास्ट में वार्षिक परीक्षा का तो पता ही नहीं चलता। तो उसके ऊपर बोझ क्या हो गया, दबाव क्या होगा, कम। अब दबाव कम होगा तो स्वाभाविक सी बात है वो थोड़ा बेस्ट करे। आया क्या बात समझ में आ गई? आ गया। अब हमने इसीलिए इस पाठ्यक्रम में एक चीज जोड़ी कि सोमवार है ना, सोमवार से आपको बस्ता नहीं, बस्ता का मतलब पढ़ाई नहीं करेंगे अपन। सोमवार से जो सात दिन में पढ़ा है उसके बारे में डिस्कशन वगैरह करेंगे और वाद विवाद करेंगे, तो तुम्हारे में रचनात्मकता आएगी। अब मास्टर ही मास्टर बोलता रहेगा तो तुम तो बोलो क्या हो रहा है। आठ सौ हजार लड़के बैठे हैं, RAS की तैयारी करने वाले हजार लड़के क्लास में बैठे हैं, सौ सौ। खाली उनका काम क्या है, ये मास्टर आया लिखाया और मैं लिख लूं, बल्कि वो कोई भी प्रश्न पूछे उसको पता ही नहीं, तो टीवी पे देख रहा है वो तो। कौन सी तैयारी, ये तो लड़कों को सोचनी चाहिए। RAS की तैयारी तू RAS से कैसे कर सकेगा, तेरे को इंटरव्यू भी देना है, तेरे को लिखना भी है। लिखना कैसे होगा, ज्ञान होगा तभी तो लिखा जाएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप में तो चल तू चार में से एक देखेगा तो कोई टंपा लग जाए मान लो। आया। तो दूसरा किस क्या बोला इसने, बोझ से मुक्ति। तीसरा, तीसरी बात क्या बोली बताओ? उसने कहा कक्षा से बाहर, कक्षा से बाहर ज्ञान। कक्षा से बाहर का मतलब है कि केवल केवल कक्षा ही नहीं होनी चाहिए, शैक्षणिक टूर। कौन सा हो गया? शैक्षणिक भ्रमण। कक्षा से जितना बाहर रहेगा ना बच्चा बंदा तो उतना ही सीखेगा। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल छोटा सा उदाहरण दे रहा हूं, मेरी बेटी का कोई IT में हुआ तो भोपाल थी वो, तो उनको पहले साल में, अब देखो पहले साल में क्या किया, तो पहले साल में उनको एक बार तो विदेश ले गए, एक बार उनको मुंबई आईआईटी में ले गए पांच सात दिन दस दिन के लिए, अब वहां पर ले गए। तो मैंने कहा बेटा पढ़ाते, बोले पापा वो ही खाली गणित और अपनी बारहवीं वाली वही बता रहे हैं, कुछ नहीं पढ़ा रहे। अब वो क्या कर रहे हैं, केवल उनकी सोच विकसित कर रहे हैं। विदेश का पांच सात दिन का कोई आईआईटी का टूर कर, मतलब वहां की संस्था का टूर करवाया तो उनकी क्या देखेगा तभी तो सीखेगा। बाद में देश की सबसे बेस्ट आईआईटी कौन सी है, मुंबई, तो उस मुंबई कैंपस में दस दिन के लिए रोका तो वहां भी वो सीखेगा। सीखेगा तो वो हमारे घर से बाहर ही नहीं निकलती थी, जिसकी सोच में बदलाव आया कि पापा आप टेंशन मतलब मैं अपने आप ही आ जाऊंगी, आप मेरे को लेने नहीं आओगे। अब बोलो।
बदलाव आया ना। वसुंधरा जी एक वर्ड बोलती है कि पर्यटन जो है वो तो पुस्तकालय है, बाहर निकलेगा तो खाना खाने का ढंग भी सीखेगा, बोलने का ढंग भी सीखेगा, लोगों को देखेगा तभी तो सपने लेगा। जब आप देखते ही मोटरसाइकिल हो तो मर्सिडीज के सपने कहां से लोगे? मैं गलत बोल रहा हूं? है नहीं, यही बोला भाई साहब। अपने सिस्टम मैंने इसको इसलिए चलाया कि मैं थोड़ा सा नॉलेज मेरा है और गरीब आदमी वंचित हो रहा है, इसकी सोच ही नहीं है कहां से है। तब मैंने रोजाना बोल रहा हूं कि पैसा है ही नहीं इसमें, तो कक्षा से क्या हो, बाहर शिक्षा। तीसरी बात इसने ये बोली, इससे क्या होगा, बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट होगा, प्रकृत उसका मतलब व्यक्तित्व क्या होगा, बेटर हो। और आज के परिप्रेक्ष्य में बच्चा कौन होना चाहिए, ओवरऑल डेवलपमेंट। क्योंकि आप एक तरफ वैश्वीकरण वाली बात कर रहे हो, तो इस वैश्वीकरण में वो कहां टिक पाएगा? आया समझ में मेरी बात क्लियर है? तीन बात इसने बोली और एक उसने बहुत महत्वपूर्ण बात बोली कि गणित पर बच्चे का अधिकार होना चाहिए। गणित पर बच्चे का क्या होना चाहिए, अधिकार। उसने कहा गणित है ना, उसको अनिवार्य रूप से सिखाओ। क्यों? गणित माइंड को फर्टाइल करती है। अब सुनना, इसका उदाहरण दूंगा आपको, गणित माइंड को कैसे फर्टाइल करती है वो सुनिएगा। 2005 के बाद यशपाल की रिपोर्ट आई ना, तो हर जगह हर कंपटीशन में गणित कर दी। पहले आईएएस में गणित नहीं थी, सी सेट कर दिया। आरएस में गणित नहीं थी, आरएस में गणित कर दी। एसआई में पहले हिंदी और जीके था, एसआई में गणित कर दी। आपका एसएससी वगैरह, सॉरी अपने वाले पटवारी सटवारी ग्राम सेवक कोई में गणित नहीं थी, सब में गणित सीईटी वगैरह में सब में हो गई। आपकी हेडमास्टर में पहले गणित नहीं थी, जीके का पेपर था, सब गणित हो गई। 1st grade में गणित नहीं थी, गणित हो गई। ऐसा कोई एग्जाम ही नहीं बचा। अब तो सीईटी फर्स्ट, सीईटी सेकंड दोनों में क्या है, गणित। क्यों भैया? अब अब आप अब की बार का आईएएस का रिजल्ट देखो, क्या बोलो, पिचहत्तर परसेंट कौन पास हो रहा है, आईआईटीएन। कौन पास हो रहे हैं, आईआईटीएन। आईआईटीएन क्यों पास हो रहे हैं? आर्ट्स वालों तो से तो वो सी सेट वाला पेपर ही पास नहीं हुआ। आज सौ परसेंट स्टार्टअप है ना, स्टार्टअप स्टार्टअप समझ गए क्या, बड़े बड़े जो भी है फिजिक्स वाला और ये सब, ये कौन है, आईआईटीएन या उसकी तैयारी करने वाले या आईआईटी से जुड़े हुए मैथ्स वाले। रोटी खाना मुश्किल हो जाएगा।
बच्चे को बताए तो सही कि क्या हो रहा है दुनिया में। बुरा मत मानना, तुम कहीं तो टीचर की तैयारी कर रहे हो और तुम्हें यशपाल कमेटी की रिपोर्ट का ही पता नहीं। अफसोस होता है राष्ट्रीय पाठ्यक्रम क्या है। और सुनो, तब हम पिछड़े हैं। 2005 में चीज आई थी, आज 2024 चल रहा है और 2024 तक 20 साल में चीजों का ही पता नहीं, कहां से आगे बढ़ेंगे, क्योंकि खाली एक ही चीज चल रही है रटन। आ गया भाई, बोलो क्लियर है क्या? इन चीजों पर इन्होंने, और एक लास्ट वाला पॉइंट है व्यवहारिक शिक्षा। कौन सी व्यवहारिक? व्यवहारिक शिक्षा समझ गए कि शिक्षा ऐसी शिक्षा होनी चाहिए व्यवहार की शिक्षा हो, हर जगह आदमी एडजस्ट हो सके। खाली वो कौन सा ज्ञान, कौन सा मात्रात्मक ज्ञान का क्या काम आएगा, हर जगह गणित गणित थोड़ी काम आएगी, हर जगह संस्कृति संस्कृत थोड़ी काम आ जाएगी, हर जगह हिंदी हिंदी थोड़ी काम आ... अब तुम्हारी यही हालत हो रही है, कौन सा सब्जेक्ट? संस्कृत, तो संस्कृत है। अब संस्कृत वाला ऐसे सोचता है मेरे तो तीसरी होगी, मेरे को क्या करना है, तो तुम्हारे जीवन में संस्कृति संस्कृत काम आएगी क्या? हिंदी वाला ऐसे सोचता है मैं तो हिंदी है, मैं तो हिंदी बढ़िया से बढ़िया है, तो वो हिंदी हिंदी काम आएगी क्या उसके? ये बात बोली साहब एस यशपाल समिति ने। इन पांच बातों पर आधारित है ना ये पाठ्यक्रम बना। क्या बना? पाठ्यक्रम, समझ गए? और पाठ्यक्रम बना, उसके अनुसार ये पाठ्यक्रम तैयार हुआ, जिसका नाम क्या है? राष्ट्रीय पाठ्यक्रम 2005, एनसीएफ 2000। बोलो क्लियर है क्या? समझ तो गए? अब एनसीईआरटी आराम से समझ गए ना? एनसीईआरटी फिर बोल रहा हूं, अब आप ये भी समझ गए होंगे एनसीईआरटी क्या करवाती है? रिसर्च। रिसर्च क्यों जरूरी है? अगर रिसर्च नहीं होगी तो विकास होगा ही नहीं, रिसर्च होगी नहीं तो विकास कहां से होगा? तुम तुम्हारे ऊपर शोध नहीं करोगे कि मेरे में क्या कमी है और क्या नहीं है, तो क्या विकास होगा भैया? क्योंकि सुकरात ने क्या वर्ड बोला? ज्ञानी कौन जो स्वयं को क्या माने? अज्ञानी। और अज्ञानी कौन जो स्वयं को क्या माने? ज्ञानी। ज्ञानी कौन जो स्वयं को अज्ञानी माने? अज्ञानी मानेगा वही तो सीखेगा, जो ज्ञानी मान लेगा वो तो घूमते फिरेगा, कुछ नहीं करेगा जिंदगी में, और अपने आप में तुरम खा हो रहा है। ये छोरों को देखता हूं तो मेरे को खुद को नजर आता है ये ऐसे ही घूम रहे अपने आप में है ना कि मैं तो फलानी जगह से वो ग्रेजुएशन कर लिया, क्या भोगेगा उससे, दुनिया घूमती है।
आ गया समझ में? बोलो क्लियर है क्या? अब आइए, अब आप पढ़, अब ये टोटल आपका हो गया। अब कक्षा छह का सिलेबस बता रहा हूं। आगे भाई एनसीईआरटी बिल्कुल क्लियर है। एनसीईआरटी में यशपाल समिति आ गई, ऐसा इससे क्या फायदा हुआ बोलो हमें फायदा क्या हुआ? सोच विकसित हुई। सोच क्या हुई? विकसित। अब आइए, इसमें चार किताबें हैं। कितनी किताबें हैं दोस्तों? चार। समझ गए? पहला नाम दिया हमारे अतीत, ये हिस्ट्री की किताब है। अब सुन लो, इन्होंने दिया हमारे अतीत फर्स्ट, तो हिस्ट्री की पहला चरण हो गया। अगला शुरू से होता है कि ईसा पूर्व कैसे निकालते हैं, ये सब कैसे निकालते हैं, तो सारी चीजें शुरू से लेकर सातवीं क्लास में इसका थोड़ा एडवांस आएगा। हमारे अतीत सेकंड, हमारे अतीत थर्ड, तो आठवीं तक तीन बनेंगे, बाद में ऑटोमेटिक हिस्ट्री आ जाएगी और बढ़िया से बढ़िया तैयार। अब एक स्टूडेंट को अपन बोल देते हैं विक्रम संवत क्या होता है, तो वही नहीं पता। आगे आप समझ में मेरी बात? ये तो हमारे अतीत फर्स्ट है। हमारे अतीत फर्स्ट के माध्यम से हमारे को क्या मिलेगा बोलो? हिस्ट्री के आठवीं तक तो बेस मिलेंगे। बोलो कौन कौन सा? हमारे अतीत फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, और नौवीं दसवीं से वो जो हम सिस्टमेटिक हिस्ट्री पढ़ते हैं ना, वो तैयार शुरू होगी, तो नौवीं दसवीं में वो होगी, तो उसका बेस पूरा तैयार हो जाएगा, आपके नीचे से कोई प्रश्न बचेगा ही नहीं। आया बोलो क्लियर है क्या? शुरू करेंगे। दूसरा पृथ्वी, पृथ्वी में हमारा आवास, हमारा आवास। अब आवास हो गया पहले में, पहले कि भाई हम कहाँ रहते हैं, क्या रहते हैं, सब चीजें आ गई, स्थल मंडल, जल मंडल, जो भी कुछ है। बाद में आएगा कौन सा संसाधन, हमारे संसाधन। तीसरे में हमारी पृथ्वी, हमारी पृथ्वी, बाद में आपका ज्योग्राफी का जो सिस्टम बढ़ जाए। ये कौन सा आ गया? ज्योग्राफी। सामाजिक और राजनीतिक जीवन, इसमें पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिकल साइंस और कौन सी आ गई? इकोनॉमिक्स, सोशोलॉजी वगैरह जो भी है। और लास्ट वाला हमारा राजस्थान, हमारा राजस्थान कौन सा हो गया? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, नौवीं, दसवीं, दसवीं तक आओगे इतना बढ़िया राजस्थान तैयार हो जाता है, एकदम तैयार। कोई सा ही कंपटीशन बोलो, कोई दिक्कत है तो बताओ। अब हमारा उद्देश्य यह है कि हम एक एक, और कोई ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, एकदम तुम खुद मैच्योर हो। थोड़ा सा मैंने बोला किताब को पढ़ के आओ, आपको समझ में नहीं आएगी, मेरे को पता है, तुम्हें लग ही रहा है कि छठी क्लास की मेरे आराम से आ जाएगी, नहीं आएगी। अब उसको तुम पढ़ के आओगे, मैं आते ही उसको मेरे अनुसार नोट्स के अकॉर्डिंग बताऊंगा, उसमें जो मेरे अनुसार कुछ चीजें प्लस करूंगा, कुछ चीजें प्लस करूंगा तो जोड़ूंगा, चीजों को जोड़ूंगा, फिर अपन सातवें दिन टेस्ट करेंगे। आप सोचो, मैं करो क्रांति।
आ गया। अब आओ ऊपर, अब जैसे ये सिलेबस दिया, देखो हमारे अतीत मान लो हिस्ट्री का एक सिलेबस दिया, कौन सा हिस्ट्री। अब मैं ये और कहूंगा कि हम क्या कि एक दिन हमारे अतीत का एक टॉपिक पढ़ लिया, एक दिन ज्योग्राफी वाला टॉपिक पढ़ लिया, एक दिन कौन सा पॉलिटिकल वाला पढ़ लिया, सबके टॉपिक एक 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 टॉपिक पढ़ेंगे, समझ गए। जिससे क्या होता है बैलेंस आपका चलता रहे, आपका माइंड चारों तरफ घूमता रहे, एक एक चीजों में बोर भी नहीं हो, ये इसका है, यह इसका है, ये इसका है, समझ गए क्या मेरी बात। या फिर इसके दो पीरियड क्या बना लेंगे, दो बना लेंगे, एक कौन सा हिस्ट्री का बना लिया, एक किसका बना लिया, ज्योग्राफी का बना लिया। बोलो क्लियर है क्या भाई, आ गया समझ में? एक बार शुरू कर रहे हैं, ये आपके जैसे टॉपिक दिए। अब देखो अगले ने कैसे शुरू किया, ये इतिहास है हमारे अतीत का, मतलब टॉपिक का कौन सा है इतिहास। अगले ने शुरू कैसे करा है, क्या है इतिहास, कब शुरू हुआ इतिहास, कहां से शुरू हुआ और कैसे हुआ। अब कितनी गजब बात है क्या। अब सुनो, अब तुम कोई RS की तैयारी कर रहे हो, टीचर की कर रहे हो, पटवारी की कर रहे हो, पहला टॉपिक क्या देगा, सिंधु घाटी सभ्यता। अब वो ये जानता ही नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। बाद में आगे टॉपिक आएगा ईसा पूर्व है, वो ईसा पूर्व लिख रहा है खाली, उसको ये पता ही नहीं ईसा पूर्व क्या है, ईसा पश्चात क्या है, जो नहीं समझे ईस्वी क्या है। तो यहां से क्या होता है बेस शुरू आ गया भाई, क्या कब कैसे वाली बात आ गई, क्लियर है। अगला देखिए बाद में कहता आखेट खाद्य संग्रह से भोजन। शुरू शुरुआत आखेट की हुई, शिकार करता था आदमी, तो कौन सा पुरातत्व अपन बोलते पूरा पाषाण काल वगैरह है, और यहां से तक उत्पादन करने लग गया, विकास हो गया आदमी का। आरंभिक नगर कैसे थे शुरुआत में, कैसे, जिसमें तुम्हारे सिंधु घाटी सभ्यता आ रही है, थोड़े थोड़े बेस आ गए। चौथा क्या बताती है हमें किताबें और कब्रें, किताबें और कब्रें, पुरानी किताबें, हमें पुरानी किताबों के माध्यम से ही तो हमें इतिहास का पता चलता है। कब्र, कब्र के माध्यम से हमें कौन सी चीजें मिलती हैं उनसे हमें पता चलता है कहां पर क्या। अगला राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य। अब पॉलिटिकल साइंस बन रही है, राजा कैसे आया, राज्य कैसे बना, गणराज्य कैसे बना, नए प्रश्न और नए विचार। अशोक आ गया, अभी अशोक कौन सा मौर्य काल में पहला राजा कौन सा हो गया अशोक, तो मौर्य काल कौन सा मौर्य, कुशाल गांव और समृद्ध शहर और व्यापारी राजा, तीर्थयात्री, नए साम्राज्य, इमारतें, चित्र, किताबें। ये मतलब इसमें ग्यारह टॉपिक है। कितने टॉपिक है? ग्यारह। तो हम सबसे पहले छठी क्लास की किताब अपन ऐसे करेंगे इसको, मेरी बात को सुनो। पहले छठी क्लास की किताब हिस्ट्री की पढ़ी, सातवीं की इसकी कड़ी में क्या पढ़ेंगे हिस्ट्री, आठवीं की फिर क्या पढ़ेंगे हिस्ट्री, तो एक कहानी पूरी समाप्त हो जाएगी।
नहीं समझे क्या? एक कहानी पूरी क्या हो जाएगी शुरू, छठी बाद में अपने शुरू किसकी की? ज्योग्राफी। जैसे नोट्स बनने में भी क्या होगी सुविधा, नहीं तो बार बार वो एक दूसरे से क्या होंगे, मिक्स हो। समझ गए मेरी बात को? तो ये दोस्तों हमारा प्लान। क्लियर है क्या बात समझ में आ गई? अगली बात अब आओ, अब दूसरी बात है अखबार के बारे में बताना चाह रहे थे हम आपको। न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर जो है, क्योंकि सुन लो आज के संदर्भ में पेपर का नाम जो न्यूज़ पे, सॉरी आपका जो पेपर आता है ना, पेपर कौन सा, प्रश्न पत्र, उसका नाम क्या है जरा बताओ। प्रश्न पत्र का नाम क्या है बताइए। है एक बात ये बताओ, प्रश्न पत्र का नाम क्या है, आपके प्रश्न पत्र का नाम क्या है बताइए। अरे कोई भी कंपटीशन का प्रश्न पत्र होता है उसका नाम क्या है? उसका नाम होता है जनरल स्टडी एंड अवेयरनेस। आप कोई सा भी RS का देख लोगे जाके, उसमें लिखा होता है सामान्य अध्ययन एवं समसामयिकी या जागरूकता। अब बताऊं, बुरा मत मानना, स्टूडेंट ये नहीं जानता। अब नाम क्या हुआ? जनरल स्टडी जो है वो तो हमारी तैयार किससे होगी? एनसीईआरटी से। और जागरूकता जो तैयार होगी हमारी अखबार से। जनरल स्टडी हमारी किससे तैयार हो गई? एनसीईआरटी। और जागरूकता किससे तैयार होगी? आ गया बोलो, क्लियर है क्या अखबार? अब मैं बोलना चाह रहा हूं राजस्थान के, जैसे मैंने वैसे नहीं किया, कोई ज्यादा नहीं किया, राजस्थान के प्रसिद्ध समाचार पत्र क्या है? समाचार पत्र देखिए एज वैसे ही बताए तो सबसे पहला राजस्थान पत्रिका है। पहला कौन सा है? राजस्थान पत्रिका, राजस्थान का समाचार पत्र है। सुनना मेरी बात है, कोई कुछ नहीं बता रहा। अच्छा सुनो, हमें क्या करना है, आपके काम कहां पर आएगा? जागरूकता आप में कैसे आएगी? क्योंकि ये जो अखबार है ना वो वैसे ही है जैसे आपका कक्षा से बाहर कक्षा। अरे यशपाल ने क्या बोला? कक्षा से बाहर ज्ञान। तो कक्षा से बाहर ज्ञान तो आपको कौन देगा? अखबार ही तो देगा। अब तो समझ लो इन्होंने पेपर कैसे बना रखे हैं। कक्षा से बाहर ज्ञान ये कौन बताएगा तुम्हें? न्यूज़पेपर, क्योंकि वो तो किताब में तो है ही नहीं। आ गया तो देखिए, जैसे ऊपर करें तो राजस्थान का प्रसिद्ध समाचार पत्र कौन से? राजस्थान के प्रसिद्ध समाचार पत्र। अब जैसे मैं परिचय करा रहा हूं खाली अजय, सबसे पहले आप रोजाना राजस्थान पत्रिका का नाम सुनते हैं। किसका? राजस्थान पत्रिका आपके घरों में आता है, आदत भी डाल लीजिए, अपन पढ़ेंगे इसको भी धीरे धीरे। ऐसा नहीं है कि आपको रोजाना एक न्यूज बता दी उसके चारों तरफ के कोने बताएंगे। आज कोई न्यूज आई उसमें चारों तरफ के उसके एंगल बता, एक ही बहुत है। धीरे धीरे तुम सब समझ में आने लगे।
आ गया। अब आइए, राजस्थान पत्रिका का संस्थापक था कपूरचंद कुलिश। कपूरचंद कुलिश मतलब राजस्थान पत्रिका अखबार है, उसको बना स्थापित करने वाला व्यक्ति कौन था? कपूरचंद कुलिश। कपूरचंद कुलिश सोडा गांव टोंक का है। ये सोडा गांव टोंक काफी फेमस है। सोडा टोंक का ना ये काफी फेमस गांव है, इसमें कई पर्सनालिटी यहां पे आए। आगे समझ में, तो सोडा गांव टोंक का है। इसी इन कपूरचंद कुलिश की डेथ हो गई, डेथ हो गई तो इन्हीं की स्मृति में, इन्हीं की स्मृति में कपूरचंद कुलिश स्मृति वन बनाया गया। अब ये जीके भी है, तो ये आपका ओटीएस के पास क्या बना दिया? स्मृति वन। इन कुलिश, कपूरचंद कुलिश की अब अपन को दिमाग में रहना चाहिए, कहीं भी जाते हो आपको कोई भी चीज नहीं छोड़नी कि साहब कपूरचंद कुलिश स्मृति वन, तुम घूमने ही गए तो तुम्हारे दिमाग में तो होना चाहिए ना कि साहब मैं कपूरचंद कुलिश स्मृति वन है तो यार ये है कौन? तो साहब ये पत्रिका का क्या है? संस्थापक। एक फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। अपने साथ छोटा बच्चा गया हो, अपना भतीजा, बेटा, भाई कोई भी गया हो और कहीं घूमने जा रहे हैं, तो उसमें लिखा होता है ऊपर कपूरचंद कुलिश स्मृति वन। अगला वो आपसे छोटा सा क्वेश्चन पूछ ले कि साहब ये अंकल ये कौन है, क्योंकि अपना नाम तो लिख नहीं सकता, कुछ न कुछ तो किया होगा अगले। अथवा दो क्वेश्चन हो गए ना कि कपूरचंद कुलिश स्मृति वन कहाँ है? जयपुर में, और ये है कौन? तो पत्रिका का क्या है? संस्था। आगे थोड़ा सा आगे गए आप, उसी पे ओटीएस आ गया, ओटीएस के आगे गए तो पत्रिका गेट आ गया, जवाहर सर्किल पे। अरे पत्रिका क्या क्या आ गया? गेट आ गया, आ गया क्या गेट? पत्रिका गेट आ गया। अब उसके बाद ये कपूरचंद कुलिश खत्म हो गए तो राजस्थान में पत्रकारिता के क्षेत्र में एक पुरस्कार भी दिया जाता है, कपूरचंद कुलिश स्मृति पुरस्कार। कपूरचंद कुलिश स्मृति पुरस्कार भी दिया जाता है। ध्यान दीजिएगा, इसको केसीके अवार्ड बोलते हैं। अब दोस्तों मैं आपको जो बोल रहा था सुनिएगा, आपको अभी भी बोल रहा था ना कि जैसे तुम बाहर घूमने जाते हो तभी तो चीजों को देखते हो, उसी प्रकार से अखबार को पढ़ोगे तभी तो चीजों को जानोगे कि मेरे को क्या तो पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना। अब पेपर में मान लो केसीके के बारे में आया तो पता चल गया कि कपूरचंद कुलिश की स्मृति में पुरस्कार दिया जाता है, वो किस क्षेत्र में दिया जाता है? पत्रकारिता। कपूरचंद कुलिश स्मृति वन कहां पर है? तो बोलो कहां पर हो गया? जयपुर। पत्रिका गेट कहां पर हो गया? जयपुर। अब इसके अलावा आगे देखिए, ये तो नीचे उतारे, अब इसके देखिए आगे, अब जो वर्तमान में इसके प्रधान संपादक हैं, प्रधान संपादक वो कौन है? गुलाब कोठारी।
कौन है? गुलाब कोठारी। और गुलाब कोठारी ने ये एक इंटेलिजेंस मतलब वैसे भी है, इनकी किताबों का नाम है मानस और मैं ही राधा और मैं ही कृष्ण। अब आपको एक बात और बताइए, ये एक सामाजिक कार्य भी करते हैं, तो इन दिनों आप रोजाना पत्रिका पढ़ते होंगे, तो ये कौन सी एक कॉन्सेप्ट चला रहे हैं, कौन सा? अमृतम जलम। ये हमारे पुराने जितने भी जोड़े जाड़े नहीं है क्या, वहां आपको साफ करवा रहे हैं कि बरसात आ जाएगी तो उसमें पानी भर जाएगा। अभी आपका क्वेश्चन पूछ लिया, कौन सी कौन से में, अभी आपका अधीनस्थ बोर्ड की परीक्षा आई, उसमें क्वेश्चन पूछ लिया college वाले में, उसमें यह पूछ लिया कि राजस्थान पत्रिका कौन सा सामाजिक सरोकार के लिए काम कर रहा है, तो अमृतम जलम। अमृतम जलम का मतलब क्या है, हमारे पुराने जितने भी जोड़े जाड़े नहीं है क्या, इनको साफ करवा देंगे, बावड़ी बोवड़ी साफ करा देंगे, तो अभी बरसात आएगी तो उसमें पानी क्या हो जाएगा, इकट्ठा। अब सुनिए, एक छोटा सा उदाहरण दूं। अब आप ये जानते हो तब आपके घर में अखबार आता है, अखबार आता है तो अखबार आता तभी तो आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा। अब देखो ये गुलाबचंद कोठारी है, ध्यान दीजिए, मैं एक वर्ड वर्ड बोल रहा हूं, एक मिनट इधर। अब ये गुलाबचंद कोठारी है, ये रहा। अब एक गुलाबचंद कोठारी ये रहा, इसकी किताब मैंने कौन सी बताई? मानस। कौन सी बताई? मानस, उसी का लेख है। अब आदमी जानेगा तो ही तो पढ़ेगा इनको। मैंने क्या बोला, तुम मेरे, मैं बेटी वाला उदाहरण बताया कि उसको मुंबई ले गए या विदेश ले गए तो क्या चीजों को देखेगा तो ही तो, तो हमारे देखने का माध्यम क्या है? अखबार। अभी आप आ गया ये, ये आपका कौन सा गुलाबचंद कोठारी के परिप्रेक्ष्य में अभी अभी हम बात कर रहे थे अमृतम जलम की, तो इसमें आपका अमृतम जलम का ये रोजाना का इनका प्रोग्राम चलता रहता है। रोजाना आप देखोगे तो अमृतम जलम का ये बावड़ी वगैरह साफ करवाते रहते हैं, समझे क्या, प्रोग्राम साफ करवाते रहते हैं। तो ये टोटल आपको कौन से में आएगा, जब चीजों को देखोगे तब पता चले। मैं कुछ नहीं बता रहा, मैं तो कर रहा हूं आदमी अखबार क्यों पढ़े, जब उसको इंटरेस्ट ही नहीं होगा तो पढ़ेगा कहां से वो, जब इंटरेस्ट होगा तभी तो पढ़ेगा वो। अब आइए, तुम्हें मतलब सोच रहे हो ना तुम college वॉलेज, ये तो खत्म है, ये तो खाली डिग्री का माध्यम है। टीचर है उनको क्या आ रहा है, वो खुद तैयारी कर रहे हैं सारे। तुम सोच रहे हो हमारे college में पढ़ा रहे हो, सब टीचर तैयारी कर रहे हैं। तो चीजों को देखिए आगे। अब आइए, अब दूसरा अखबार कौन सा रहा? दैनिक भास्कर। कौन सा? दैनिक भास्कर। बेटा देख एक बात बताऊं तेरे को, देख, मेरी बात सुन ले, अगर घड़ी मोबाइल ये कल और नहीं लाने दूंगा, क्या आना हो तो आओ, नहीं मत आओ, पहले दिन का एक कहानी साफ है। अगर इंटरेस्ट ही नहीं रहेगा ना, प्लान बनाया अथवा तो टूट गया, दो घंटे में तो आप टाइम देखने लग गए, बोर हो गए, इतने में तो खेल खत्म है।
मैं तो आपको दिखता ही बावला सा हूं, आदमी से जान जाता हूं कि कौन आएगा और कौन कल नहीं आएगा। मैंने तो पहले इसमें लाइन और लिखी है कि थोड़ा बहुत इंटरेस्ट रखे वही हमारे पास आए, नहीं आए भी नहीं, क्योंकि मैं जितनी मेहनत करता हूं अपेक्षा भी उतनी करता हूं। मेरे पास कोई ऐसा कोई सपाट तो है नहीं, ये ताली दोनों हाथों से ही बजेगी। रुचि नहीं है तो घर वालों के पैसे भी खराब मत करो, टाइम भी मत करो और जाओ भी मत उस क्षेत्रों में। मैं थोड़ा कड़वा आदमी हूं, तभी तो मेरे पास आते नहीं, भाग जाते हैं। आजकल चाहिए गोली, गोली नहीं होती क्या? कहानी सुना रहा है, थोड़ा माहौल बढ़ा दिया और उल्टी सीधी बातें करी, वो चल रहा है। अब हमारे पास खाली एक मिनट ही गोली नहीं है। मैं तो उस पिता की तरह काम कर रहा हूं, पिता नहीं होता क्या पिता जो ऐसे सोचता है कि इसका भविष्य कैसे निर्माण होगा। <laughs> साफ सी बात है, अपने तो अपने तो साफ सी बात नौकरी लगी हुई है, सारा काम हो रहा है, अपने तो केवल इतना सोच रहे हैं कि अपना अनुभव दूसरे को कैसे बांटे। रही बात इसमें पैसों की, तो पैसों की भी हम तो बहुत कुछ इसमें कर नहीं रहे, वो तो केवल इतना है कि संसाधनों में लग जाए उतना वो खर्चा, क्योंकि आपको इतना तो कागज ही दे देंगे। बात समझ गए क्या? जैसे चीजों को क्या कि नो, बिना रुचि के एक और बीच में बताना पड़ेगा मेरे को कि एक सबसे पहले वेदों में एक बात कही गई है, एक विधि है श्रमणी विधि। कौन सी? श्रमणी। श्रमणी विधि क्या कहता है कि गुरु कहता है उस बात को श्रद्धापूर्वक सुनो। श्रवण, श्र का मतलब क्या है? श्रवण। तो श्रवण का मतलब है श्रद्धा पूर्वक सुनना ही बड़ी बात नहीं, श्रद्धा भी होनी चाहिए। अगर मैं तुम्हें कह रहा हूं जिसकी श्रद्धा नहीं है ना, उसको वहां पढ़ना ही नहीं चाहिए। इसलिए मैंने इसमें लाइन लिखी कि हमारे प्रति विश्वास हो वो यहां पर आए। पहला आदमी मिलूंगा आपको ऐसा कहने वाला, नहीं तो एडमिशन लो, तुम पढ़ो चाहे मत पढ़ो, उनको क्या मतलब, तभी तो पांच पांच सात साल साल लग रहे हैं। क्योंकि ये बात आपको फिक्स है कि ये ताली दोनों हाथों से ही बजेगी। मैं पढ़ाऊंगा और तुम उस पर ध्यान दोगे, और वो भी किसके श्रद्धा के साथ, तब जाकर के क्या चलेगा काम। तो सबसे पहले गुरु कहता है उस बात का श्रद्धापूर्वक श्रवण करो, बाद में उसका घर पे जाके मनन करो। मनन मतलब समझे कि विचार करो उस पे, और निधिध्यासन, नी का मतलब है निधिध्यासन, निधिध्यासन के बाद उसको आचरण में उतारो। अब जैसे मैंने इतनी बात समझाई है, आचरण में भी क्या होनी चाहिए, उतरनी चाहिए कि यार मैं एक्चुअली एक्स का व्यक्ति हूं, मेरे को वाई में कन्वर्ट होना है।
एक्स का व्यक्ति हूं मैं, मैं वाई में कन्वर्ट होना है, जेड में कन्वर्ट होना है मेरे को। मैं एक्चुअली पहली कैटेगरी का व्यक्ति हूं, मुझे तीसरा कर्मयोगी बनना है। बाद में घर पे जाके ये सोचे, हाँ यार ये सही आदमी कह रहा था, मैं ऐसे ही पढ़ता था, अब मेरे को ऐसे सुधार करना है। जब वो ही नहीं सोचेगा तो काहे का पढ़ना यार। लेकिन ये कब संभव होगा? जब गुरु के प्रति श्रद्धा हो, संस्था के प्रति क्या हो, श्रद्धा, और सुने उसको ना, श्रद्धा होगी तो ही सुन सकेगा, नहीं तो फालतू लगेंगे चीजें। आया क्या समझ में मेरी बात आई? मैंने क्या कहा आपको कि आप घर पे जाकर इस पे मनन भी करना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा? मनन। मनन कैसे करना पड़ेगा? एक तरफ आपकी कमियां, एक तरफ मैंने जो बताया उस पर मनन किया कि यार आज जो बताया वो मेरे में क्या था, इन्होंने क्या बताया, फिर उसको आचरण में क्या करना पड़ेगा उतार। तो दोस्तों ये तो देखो भूल जाना कि कोई आए चाहे ना आए, मेरे को चलाने की जरूरत नहीं है, मतलब वो तो है ही नहीं यहाँ पे, ये तो गुरुकुल है, स्पष्ट है नहीं, साफ सी बात है, नहीं समझे इसलिए मैं लाइन भी डालता हूं। मैं तो क्लास में भी ऐसे ही चलता है, क्योंकि वो ये जो आप मस्ती वाला ना, वो रोड के उस पार है, रोड और उस पार, रोड के उस पार, समझ गए क्या? आपको कोई ध्यान ही नहीं देगा। आठ सौ में कहां कौन से कोने में बैठे हो पता ही नहीं चलेगा। तुम ध्यान चाहे इधर करो चाहे उधर करो, नहीं समझे। उनका आज का टॉपिक हुआ, तुम्हें समझ में आए, तुम चाहे न आए, तुम चाहे किधर ही जाओ किधर ही आओ, उनको कोई मतलब नहीं, वो उधर है। तो समझे, समझे बगैर कुछ नहीं होगा। तो देखिए मैंने क्या बोला, दैनिक भास्कर का संस्थापक कौन है? रमेश चंद्र अग्रवाल। रमेश चंद्र अग्रवाल। अब ये है, ये इनका भी सामाजिक सरोकार का प्रोग्राम चलता है जिसका नाम है जल सत्याग्रह। कौन सा उसका कौन सा है? अमृतम जलम। और ये कौन सा चला रहा है? जल सत्याग्रह। जल सत्याग्रह। अब दोनों क्वेश्चन भी आते हैं। अब मेरी बात सुनो, अब हमारे पॉपुलर, अब आज मैं अखबार के बारे में चर्चा करी आपसे, आपने जिंदगी मान लो नहीं पढ़ा हो या कोई नहीं पढ़ा हो तो आदमी को ऐसे तो लगा यार अखबार भी कोई चीज होती है क्या। तब जाकर के हम अब जैसे कल से हम पहली न्यूज शुरू करेंगे कि कल आप थोड़ा बहुत पढ़ के आना, कोई कौन सी न्यूज है, उसके बाद में एंगल चारों तरफ के क्या लगाएंगे, एंगल कि ये क्या है क्या नहीं है क्या चीज है, सारी चीज उसका चारों तरफ का एंगल पढ़ेंगे तो वो चीज ऑटोमेटिक क्या आएगी सब।
धीरे धीरे एक न्यूज पढ़ी, दो पढ़ी, तीन पढ़ी, चार पढ़ी, तो सारी चीजें क्या आ जाएंगी सब आ गया क्या समझ में? मेरी बात क्लियर हो गई? तो पहला टॉपिक तो होगा हमारा कौन सा, एनसीईआरटी का, जो तुम्हें बता दिया एनसीईआरटी क्या होती है, क्या लॉजिक है उसका। दूसरा टॉपिक हमारा कौन सा होगा, समाचार पत्र का। कौन सा समाचार पत्र यानी अखबार का, समझ गए। अखबार अपने संबंध दो हैं, लेकिन एक सेंटर के अखबार के बारे में बात करेंगे वो, लेकिन धीरे धीरे करेंगे, वो थोड़ी सी अपर लेवल की सूचनाएं होती हैं, समझ गए क्या। और तीसरी बात, कोई भी सब्जेक्ट का थोड़ा थोड़ा परिचय, थोड़ा थोड़ा परिचय, समझ गए क्या भाई, हिस्ट्री एक्चुअली होती क्या है, ज्योग्राफी एक्चुअली होती क्या है, पॉलिटिकल साइंस एक्चुअली होती क्या है, इकोनॉमिक्स एक्चुअली होती क्या है। अब हम उसके बाद उसके आगे बोले, क्लियर है क्या, समझ में आ गई बात आपकी? तो ये इंट्रोडक्शन ही था, इसमें आप अपने कोई भी रिश्तेदार हो, कोई भी बच्चे स्टूडेंट हो, आप ऐसे जरूर है कि भाई ये तो एक नॉर्मल सी बात है कि भाई सब ऑथेंटिक संख्या होती है तो उसके बेस पर क्या होता है, बेटर चलता है। ऑथेंटिक बोले अपन को ज्यादा नहीं, बीस तीस लोग भी, चालीस लोग भी रहे तो बढ़िया से बढ़िया है, समझ गए क्या मेरी बात को? लेकिन आप इसको समझोगे तो केवल मेरे को भी इसकी जरूरत कब तक है, ये इतनी बात करने की छह महीने तक, बाद में तो एडमिशन ही नहीं मिलेगा, क्योंकि छह महीने में मेरा काम करूंगा तो वो अपने आप ही रिजल्ट दिखेगा, तो अपने आप ही लोग आएंगे। शुरुआत में तो थोड़ी दिक्कत आ रही है, समझ रहे क्या मेरी बात को? शुरुआत में तो क्या होता है भाई कि को-, कोई भी कोर्स यहाँ पे कोर्स करने आता है तो वो क्या कहने क्या क्या आता है बोलो, वो कहता है मैं तो 1st grade करूंगा, खाली ये बच्ची मेरे को खाली लगी, ये बीएड कर रही है तो ये हमारे 1st grade के कोर्स में आई। तो मैंने उस पहले दिन इसको बताया, इसको, इसको ये कोर्स बताया, ये एक महीने बाद आई है तो इसने उस दिन ही सोच लिया था, बोले मेरे को तो करना ही, मैं तो 1st grade बाद में ही करूंगी, पहले यही करूंगी। ये मैंने कहा दो चार दिन तो तेरा टाइम क्यों खराब करे, वैसे तो अच्छा बोले ना मेरे फिट जच गया। अब इसके दिमाग में हो गया कि मेरे एक साल बीएड का और है, इसका भाई सेकंड चल रहा है, तो एक साल बीएड का है तो मैं एग्जाम तो एक साल बाद में दूंगी और आएगी भी एक साल बाद भी एग्जाम, तो इतने दिन में मैं मेरा पूरा बेस तैयार कर। एक RS की तैयारी कर रहा आदमी, RS की तैयारी कर रहा, वो देखता है मैं पूरा बेस मेरा क्या कर लूं तैयार। कोई भी सीईटी की कर रहा है, कोई चीज चीज की कर रहा है, सब में उसका बेस क्या हो गया तैयार, पर उसको समझने वाला समझ सकता है। आया क्या समझ में? तो ये हमारे को शुरू में आ रहा है। तो दोस्तों अब आज मैंने प्रोग्राम ये बता दिया पूरा का पूरा, आपकी कैटेगरी भी बता दी, आप उसमें समझे, विचार करें। और कल हमारा वही पांच बजे क्लास।